Sabarmati Gandhi Ashram Ahmedabad. Very nice place, please visit any time. जब कभी भी मौका मिले। बहुत एंजॉय किया हम लोगों ने। गांधी जी के चरखे देखे यहाँ पर। sabarmati नदी के किनारे फ़ोटो खिंचवाया। और उसके बाद हम पहुँच गए ahmedabad के शॉपिंग मार्केट ratanpole मार्केट। आप देखिए ये ratanpole मार्केट है ahmedabad का। यहाँ पर लोग शादी की शॉपिंग करने के लिए आते हैं और अपने मन चाहे कपड़े, मनपसंद कपड़े यहाँ से लेके जाते हैं। यहाँ पर दूल्हा दुल्हन के बहुत अच्छे ड्रेस मिलते हैं। शेरवानियाँ हैं, लहंगा है, चुन्नी है। ये मार्केट हमने भी पहले कभी नहीं देखा था, पर एक हमारे दोस्त ने बताया तो हम यहाँ पे गए थे घूमने के लिए, देखने के लिए कि कुछ अगर आ, अच्छा लगा तो कुछ कपड़े परचेस कर लेंगे और घूम के आते हैं। ये है ratanpole मार्केट। आप देखिए सारे शोरूम हैं कपड़ों के, जिसमें दूल्हा दुल्हन की ड्रेस सजाए हुए हैं। आपको भी कभी मौका मिले तो ज़रूर आइए, देखिए यहाँ पर, और आप यहाँ से शॉपिंग भी कर सकते हैं। और हमने ये चने भी खाए, ये कुटे हुए चने हैं, बड़े बहुत स्वादिष्ट हैं। हमने ये वहाँ मार्केट में लिए और खाते हुए ये देखिए, ये बीस रुपये या दस रुपये के चने दिए थे इन्होंने और काफ़ी स्वादिष्ट बड़े अच्छे तरीके से बनाए और खाते रहे, बहुत टेस्ट टेस्टी थे। फिर यही ratanpole मार्केट के पास में ये हैं पान वाले भाईजान बहुत, और हमने ये कुछ शॉपिंग भी करी यहाँ पे। ये देखिए बच्चों की शॉप्स हैं, बच्चों के कपड़े ख़रीदने के लिए हम वहाँ गए और हमने कुछ बच्चों के कपड़े भी परचेज़ किए। फिक्स प्राइस की दुकानें थी, बढ़िया रीजनेबल रेट है, ना कोई बहुत ज़्यादा रेट थी, बट काफ़ी अच्छा था। और फिर हम पहुँच गए हैं, ये है kankaria लेक। kankaria लेक में जा कर के हमने देखा, बड़ा ही मनमोहक नज़ारा था। लोग चारों तरफ झूम रहे थे, बहुत भीड़ थी। और kankaria लेक में लाल बहादुर शास्त्री जी की ये प्रतिमा है। और हमने देखा लाइटिंग लाइटिंग शो इवनिंग में कैसे लाइटें अपना कलर बदल रही हैं। बहुत ही बहुत ही सुंदर नज़ारा है kankaria लेक का। आप कभी जाओ, ahmedabad जाते हो तो ज़रूर जाना और देखना। फिर हम चारों तरफ घूमते हुए बहुत कुछ सेल्फियाँ ली, कुछ रिकॉर्डिंग्स करी हमने। हेलो फ्रेंड्स, हाय। ये फ़ोटो शूट करवाया kankaria लेक के किनारे पे। और ये देखिए kankaria लेक के पास किनारे पर ये बने हुए हैं बच्चों के टॉयस, खिलौनों के घोड़े, झूले, सर्किल, छोटी-छोटी रेलगाड़ियाँ। इस तरह से ना बच्चे बहुत एंजॉय कर रहे थे और बड़ा प्यारा सीन था। ये देख करके हमारा भी मन बहुत खुश हो रहा था बच्चों को देखकर। और ये देखिए ये लेक के अंदर ना बच्चे इसमें खेल रहे हैं। ये बैलून टाइप के हैं, इसमें बच्चे बड़ा आनंद ले रहे हैं। हमने भी देखा काफ़ी देर तक बच्चे इसमें मस्ती करते रहे। छोटे-छोटे बच्चे हैं, ग्रुप में एक बैलून कैप्सूल के अंदर एक चार पांच बच्चे जाते हैं, एंजॉय करते हैं। और हम तैयार हो गए बोटिंग के लिए। अब देखिए हम जा रहे हैं बोटिंग करने के लिए। पूरा ग्रुप है, टीम है, हमारे सीनियर हैं हमारे साथ, हमारे साथी भी हैं। और देखिए शुरू होगा ये अब, अब ये चालू होने वाला है और ये स्टार्ट हो गया है फ्रेंड्स, बहुत तेज़ी से चल रहा है। हेलो केसर, ये मेरा फ्रेंड है केसर, और ये हमारे सीनियर हैं मिस्टर राजीव कौशिक। और ये अब बोट हमारा शुरू होने वाला है। देखो काफ़ी स्पीड से है और साइडों से पानी और बहुत तेज़ ठंडी हवाएं, बहुत ही प्यारा नज़ारा था बोटिंग का, बहुत अच्छा लग रहा था दोस्तों। कभी भी आपको मौका मिले आप भी जाइए, आप भी इस, इस एंजॉय का मज़ा लीजिए। बहुत ही बहुत ही सुंदर, बहुत ही बढ़िया एक नज़ारा है बोटिंग का भी अपने आप में। ये काफ़ी अच्छी खासी स्पीड थी इसकी, अस्सी एट्टी से प्लस ही होगी, एट्टी नाइन्टी किलोमीटर पर आवर की। और बहुत लंबे से एरिया को कवर एक राउंड सर्किल लगाता है। और डर भी लग रहा था कहीं फ़ोन हाथ से स्लिप होके पानी में ना गिर जाए, ये भी एक बड़ा रिस्क था।
लेकिन जो भी था बड़ा आ, बहुत ही अच्छा एक समय टाइम इंटरटेनमेंट का था, बहुत अच्छा लगा kankaria लेक में। और ये पहुँच गए हैं manakchok। ये manakchok है दोस्तों, ये manakchok बड़ा ही फेमस फ़ूड मार्केट है। ये यहाँ पर दिन दिन में यहाँ पर मार्केट लगता है सुनारों का। ये भाई साहब, हेलो भाई साहब नमस्कार। तो दिन में यहाँ माल दुकानों का जो स्वर्णकार समाज के लोग होते हैं, सोने की दुकानें हैं, वो व्यापारी लोग यहाँ पे उनकी दुकानें हैं। लेकिन ये छः सात बजे दुकानें बंद कर देते हैं और सात से यहाँ पर फूड मार्केट लगना शुरू हो जाता है। और इतनी भीड़ होती है कि ahmedabad के टॉप से टॉप लोग यहाँ पर खाने के लिए आते हैं। और यहाँ पर लंबी लंबी कतारें, रोड के किनारे फूड मार्केट, तरह तरह वैरायटी के फूड्स यहाँ पर मिलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हम पहुँचे हैं गुजराती फूड शॉर्ट्स पे। ये है शॉर्ट्स देते हैं फ्रूट का रियल शॉर्ट्स। फ्रेंड्स, मैंने पहले कभी नहीं ये यूज़, कभी भी टेस्ट नहीं किया, अभी पहली बार मैं थोड़ा चख के देखता हूँ कैसा ये लगेगा। तो फ्रूट शॉर्ट्स मैंने देख सुना था लेकिन कभी टेस्ट नहीं किया था, अभी टेस्ट करूँगा। ये देख रहे हो हमने बनवाया है जामुन का शॉट। ये प्राइस भी है इसकी, साठ रुपये का हाफ है, फुल एक सौ बीस रुपये का है। और ये दोस्तों आ, अभी हम रेडी हैं, बड़ा मन उतावला हो रहा है टेस्ट करने के लिए, देखते हैं कैसा लगता है। ये उठा लिए हैं हमने गिलास, आहा देखने में तो बहुत अच्छा लग रहा है, एकदम रियल जामुन की तरह, क्या स्वादिष्ट है, वेरी नाइस। हाँ आइए आप भी कभी टेस्ट करिए, वेरी नाइस वेरी नाइस, बहुत अच्छा, बहुत एकदम रियल टेस्ट था फ्रेंड्स। बिल्कुल ऐसे लग रहा था जैसे जामुन को ही जूस बनाया हुआ है और रियल था एकदम। और अभी हम आ, ये अभी वहीं पर फ्रूट मार्केट में ही हैं और देख रहे हैं तरह तरह की किस तरह की दुकानें लगी हुई हैं। यहाँ पर कई किस्म की देसी आइटम्स मिल रहे हैं। और ये है महालक्ष्मी वाला जो बहुत काफ़ी फेमस है वहाँ पर manakchok में। तो हम यहाँ पर पहुँचे हैं दोस्तों मिसल पाव खाने के लिए, डोसा खाने के लिए, और हमने यहाँ ऑर्डर किया है। लेकिन हम काफ़ी लाइन में आधा घंटे वहाँ वेट करते रहे, हमें चेयर खाली नहीं मिल रही थी। उसके आधा घंटे बाद हमें चेयर खाली मिली और हमने सबसे पहले टेस्ट किया दोस्तों, ये है ग्वालियर डोसा। ग्वालियर डोसा हमने खाया, बहुत स्वादिष्ट था।